Hello learners, welcome to my YouTube channel To The Point Learning. आज मैं आपके साथ class 12th UP Board का चैप्टर वित्तीय बाजार का तीसरा भाग डिस्कस करने जा रही हूँ। इससे पहले दोनों भागों में मैंने वित्तीय बाजार का अर्थ क्या होता है वो डिस्कस किया था, वित्तीय बाजार का का, के क्या-क्या कार्य होते हैं वो मैंने समझाया था, और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि वित्तीय बाजार का वर्गीकरण कितने प्रकार का होता है या कितने प्रकार से हम विभाजित करते हैं वित्तीय बाजार को। तो इससे पहले कि अगर आपने वीडियो नहीं देखे हैं तो उसे जरूर देख लीजिएगा ताकि चैप्टर जो है वो आपको एक सीक्वेंस वाइज एक सिस्टमेटिक वे में समझ में आए। और इसका जो लिंक है मेरे पुराने वीडियोस का, मैं इस वीडियो में डिस्क्रिप्शन में आपको वो लिंक दे दूंगी, आप उस पर क्लिक करके डायरेक्ट उस वीडियो पर जा सकते हैं। और अगर उसमें कोई दिक्कत है तो आप class 12th UP Board business study की प्लेलिस्ट में जाकर भी ये वीडियोस देख सकते हैं। तो शुरू करते हैं वीडियो को कि वित्तीय बाजार आपका, अ, कितने पार्ट्स में डिवाइडेड है, यानी क्लासिफिकेशन ऑफ फाइनेंशियल मार्केट या वित्तीय बाजार का वर्गीकरण। अभी हमने जो मीनिंग पढ़ा वित्तीय बाजार, तो ये एक ऐसी जगह है जहां पर आप अपने प्रतिभूतियों को बेचते हैं या प्रतिभूतियों को खरीदते हैं। दूसरा आ जाइए, या तो आप अपने सेविंग को यानी जो आपका आपकी बचत वगैरह है उसको आप कहीं निवेश करते हैं, या फिर आप किसी सिक्योरिटी, अ, को कहीं और बेचकर वापस पैसा रिसीव करते हैं, वापस पैसा ले लेते हैं। तो ये होता है वहां पे। अब आते हैं कि ये कितने भागों में डिवाइडेड है, तो ये दो वर्गीकरण इसके किए गए हैं वित्तीय बाजार के। पहला होता है आपका मुद्रा बाजार, जिसको हम मनी मार्केट भी कहते हैं, और दूसरा होता है पूंजी बाजार, जिसे हम कैपिटल मार्केट भी कहते हैं। ये हो गए इसके दो क्लासिफिकेशन यानी दो वर्गीकरण। मुद्रा बाजार आपका दो भागों में विभाजित है, प्राथमिक बाजार और गौण बाजार। प्राथमिक बाजार यानी प्राइमरी मार्केट और गौण बाजार सेकेंडरी मार्केट। उसी तरीके से कैपिटल मार्केट भी दो भागों में डिवाइडेड है, एक होता है प्राथमिक बाजार वही प्राइमरी मार्केट, दूसरा गौण बाजार यानी सेकेंडरी मार्केट। तो इनके बारे में हम एक एक करके पढ़ेंगे ताकि आपको मुद्रा बाजार और कैपिटल मार्केट यानी पूंजी बाजार क्या है उसके बारे में पता चल जाए। तो शुरू करते हैं। एक उससे पहले आपको यहाँ पे एग्जाम्पल दे रखे हैं, जैसे मुद्रा बाजार जो है आपका, मनी मार्केट जो है वो कितने, उसके एग्जाम्पल क्या क्या है, या मैं कहूँ कि उसके इंस्ट्रूमेंट क्या क्या हैं, तो वो है आपके कॉल मनी बाजार, ठीक है, ट्रेजरी बिल बाजार, व्यापारिक बिल, जमा पत्र बाजार, वाणिज्यिक पेपर बाजार या रेपो बाजार। ये जितने एग्जाम्पल हैं ये आप जब मनी मार्केट यानी कि मुद्रा बाजार के बारे में पढ़ेंगे तो इन सब के बारे में भी वहां आप इनकी डेफिनेशन यानी इनके अर्थ आपको पढ़ाएंगे। दूसरा आते हैं कैपिटल मार्केट यानी कि आपका पूंजी बाजार जो होता है उसके ये एग्जाम्पल दे रखे हैं, जैसे म्यूचुअल फंड बाजार, ऋण बाजार, प्रतिभूति बाजार, स्टॉक एक्सचेंज और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। यानी ये म्यूचुअल फंड और ऋण बाजार, डेट मार्केट और सिक्योरिटीज मार्केट, इनका कहाँ पे डीलिंग होती है तो स्टॉक एक्सचेंज में होती है या फिर नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में होती है। तो ये हम कहाँ पढ़ेंगे? ये हम तब पढ़ेंगे जब हम पूंजी बाजार के बारे में पढ़ रहे होंगे। तो अभी फिलहाल हम पढ़ते हैं कि मुद्रा बाजार का अर्थ क्या होता है, यानी मनी मार्केट का अर्थ क्या होता है। मुद्रा बाजार में अल्पकालीन प्रतिभूतियां यानी कि शॉर्ट टर्म सिक्योरिटीज का क्रय विक्रय होता है। ये इसका सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है और पहला पॉइंट है कि यहाँ पे मनी मार्केट में अगर हम चीजों को, हम प्रतिभूतियों को खरीद रहे हैं या बेच रहे हैं तो वो प्रतिभूतियां हम बहुत लंबे समय तक के लिए नहीं खरीद रहे हैं या बहुत लंबे समय के लिए मैंने अपने पैसे को कहीं पर निवेश नहीं किया है। सिंपल समझिए, जैसे मुझे पैसा लगाना है, मेरे पास पैसा है, ठीक है, अब उस पैसे को मैं इन्वेस्ट करना चाहती हूँ, यानी कि उसे निवेश करना चाहती हूँ, लेकिन मैं अपने पैसे को एक साल से ज्यादा के लिए कहीं किसी बिजनेस में फंसाना नहीं चाहती, ठीक है। मैं नहीं चाहती कि मुझे, मैं चाहती हूँ कि मुझे एक साल के अंदर ही अंदर जो पैसा जहां भी मैं लगा रही हूँ बिजनेस में वो मुझे प्रॉफिट देने लगे, यानी लाभांश देना शुरू कर दे। तो मैं कौन से मार्केट में पैसा लगाऊंगी? मैं मनी मार्केट में पैसा लगाऊंगी, जो कि अल्पकालीन प्रतिभूतियों के लिए जरूरी है, यानी छोटे शॉर्ट टर्म के लिए ही अगर मुझे कहीं पैसा लगाना है या शॉर्ट टर्म के लिए मुझे अपनी सिक्योरिटीज प्रतिभूतियों को बेचना है तो कहाँ जाऊंगी मैं? मनी मार्केट में जाऊंगी, यानी मुद्रा बाजार में जाऊंगी। प्राथमिक बाजार के विपरीत यह बाजार प्रतिभूतियों का के क्रय विक्रय के लिए एक निरंतर तथा नियमित मंच प्रदान करता है। हमें अगर कम समय के लिए किसी बाजार में प्रतिभूतियों को बेचना है या खरीदना है तो ये मनी मार्केट ही हमें लगातार वहां पे ये काम करने के लिए और नियमित रूप से हमें एक मंच जो प्रदान करेगा वो कौन करेगा? तो ये मुद्रा बाजार ही करेगा। यह बाजार स्कंद विपणी यानी स्टॉक एक्सचेंज जो है के रूप में कार्य करता है, ठीक है। स्कंद विक्री विपणी आपका होता है कि जहां पे आप पैसे को निवेश वगैरह कर सको, ठीक है। तो ये कि आपको कैश में पैसे को यानी प्रति सॉरी प्रतिभूतियों को आप रोकड़ में कन्वर्ट कर सको या फिर रोकड़ को आप प्रतिभूतियों में कन्वर्ट कर सको, तो उसके लिए आपका ये सहायक होता है। ये बाजार उद्यमी को कार्यशील पूंजी के रूप में अल्पकालीन वित्त प्रदान करता है, यानी कि आप एक बिजनेसमैन को ये बाजार, अगर एक बिजनेसमैन को पैसे की जरूरत है, ठीक है, पूंजी की जरूरत है, तो कम समय के लिए अगर उसे पूंजी की जरूरत है तो ये मुद्रा बाजार ही है जो उसे कम समय के लिए वित्त प्रदान करेगा, यानी पैसा प्रदान करेगा, ठीक है। कोई बिजनेसमैन है, उसे केवल छह महीने के लिए पैसों की सख्त जरूरत है, वो क्या करे, वो अपनी प्रतिभूतियों को इस मनी मार्केट में जाकर बेचे, इस मुद्रा बाजार में जाकर बेचे और इसके बदले पैसा पाले, केवल कम समय के लिए, यानी अल्पकालीन एक साल से कम समय के लिए उसे पैसा कहीं पैसे की जरूरत है, तो ये कहाँ उसको मौजूद मिलेगा या कहाँ उसका उसको ये काम करने के लिए एक फैसिलिटी मिलेगी तो वो इस मुद्रा बाजार में मिलेगी। कॉल मनी एवं सरकारी प्रतिभूतियों में व्यवहार इस बाजार के प्रमुख अंग हैं। अगर कहें एग्जाम्पल क्या है इनके, तो कॉल मनी और सरकारी प्रतिभूतियां यानी सरकारी गवर्नमेंट सिक्योरिटीज जो होती हैं वो मेनली इन इन चीजों में डील करती है, या कॉल मनी, अभी आप आगे समझोगे इसका अर्थ क्या होता है, ये दोनों इसके एग्जाम्पल हैं। दूसरा आते हैं पूंजी बाजार यानी कैपिटल मार्केट क्या होता है। पूंजी बाजार में दीर्घकालीन वित्तीय प्रतिभूतियों का क्रय विक्रय होता है। दोनों में अंतर आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ अगर मुझे एक साल से कम के लिए कहीं पैसा लगाना है या एक साल से कम के लिए ही मुझे अपनी प्रतिभूतियों को बेचना है तो मैं कहाँ ये काम करूंगी? मुद्रा बाजार में करूंगी। लेकिन अगर मुझे एक साल से ज्यादा के लिए कहीं पैसा निवेश करना है या फिर मुझे एक साल से ज्यादा के लिए प्रतिभूतियों को कहीं बेचना है तो मैं कहाँ जाऊंगी? मैं पूंजी बाजार में जाऊंगी। यह निवेशक अपनी ये निवेशक अपनी बचतों को एक वर्ष से अधिक अवधि की प्रतिभूतियों में निवेश करता है। यहाँ पे जो एक निवेशक होता है वो अपने पैसे को लंबे समय की प्रतिभूतियों में निवेश करता है, यानी अपने पैसे को लगाता है वो लॉन्ग टर्म सिक्योरिटीज में। इस बाजार के प्रमुख पक्ष निवेशक, ऋण, वित्तीय संस्थान, बैंक, सरकार, औद्योगिक एवं व्यापारिक इकाइयां होती हैं। इसके एग्जाम्पल कौन कौन से हैं आपके? ऋण है, वित्तीय संस्थान है, बैंक है, सरकार है, ये सब ये इन सारी चीजों में डील करते हैं। यानी ये सब के सब किस तरह के सिक्योरिटीज को खरीदते या बेचते हैं या प्रतिभूतियों का क्रय विक्रय करते हैं, तो यही दीर्घकालीन वित्तीयों का क्रय विक्रय करते हैं। दूसरा आते हैं, अब इसी में हमने पढ़ा था कि मुद्रा बाजार और पूंजी बाजार दोनों ही दो भागों में विभाजित हैं, प्राइमरी मार्केट यानी प्राथमिक बाजार और दूसरा द्वितीय बाजार यानी सेकेंडरी मार्केट। तो इनका भी मीनिंग समझ लेते हैं क्या होता है। प्राथमिक बाजार का अर्थ क्या है? प्राथमिक बाजार में सर्वप्रथम उन्हीं प्रतिभूतियों का को निर्गमित किया जाता है, यानी उन्हीं सिक्योरिटीज को, उन्हीं प्रतिभूतियों को बेचा या खरीदा जाता है जिन्हें पहले से बाजार में नहीं निर्गमित किया गया है, यानी वो सिक्योरिटीज आप पहली बार मार्केट में बेचने जा रहे हैं। जैसे मेरी नई नई कंपनी खुली, मुझे पैसे की आवश्यकता है, मैंने क्या किया, मैंने अपने शेयर्स को यानी कि अपनी प्रतिभूतियों को मार्केट में बेचा। तो ये मैं कौन सी मार्केट में जाकर बेचूंगी? प्राइमरी मार्केट यानी प्राथमिक बाजार में जाकर इसको बेचूंगी। क्यों? क्योंकि मैं पहली बार अपनी सिक्योरिटीज को, अपनी प्रतिभूतियों को निर्गमित कर रही हूं, बेच रही हूं या उनको उनमें पैसा लगाने जा रही हूं। इस बाजार में सामान्य जनता, विशिष्ट वर्ग या संस्थानों को अभिदान के लिए आमंत्रित आमंत्रण दिया जाता है। इसमें मैं क्या करती हूँ, क्योंकि मुझे अपनी प्रतिभूतियों को बेचना है तो वो प्रतिभूतियां खरीदने वाले भी तो कोई होने चाहिए। तो वो लोग कौन होते हैं? वो लोग होते हैं आम जनता, ठीक है, विशिष्ट वर्ग यानी कि रिच पीपल, जो अमीर लोग होंगे या तो वो होंगे, संस्थान संस्थान अलग अलग ऑर्गेनाइजेशंस या कोई बिजनेसमैन भी हो सकता है जो मेरी सिक्योरिटीज खरीदना चाहे, मेरी प्रतिभूतियों को खरीदना चाहे, ठीक, इन सबको मैं क्या करती हूँ, इन सबको मैं आमंत्रित करती हूँ कि वो आए और मेरी सिक्योरिटीज को खरीदें। ये आमंत्रित करने के लिए भी मैं एक प्रोस्पेक्टस, एक वर्ड होता है आपका, एक तरीके का एक आपका इनविटेशन पत्र आप एक भेजते हो जिसके जरिए जो अलग-अलग निवेशक होते हैं वो मेरी सिक्योरिटीज को पहली बार खरीदने, मेरी प्रतिभूतियों को पहली बार खरीदने के लिए आते हैं। तो ये कहाँ पे ये काम होता है? प्राइमरी मार्केट में होता है, यानी प्राथमिक बाजार में होता है। इस बाजार में कंपनियों द्वारा समता अंश, पूर्वाधिकार अंश तथा ऋण पत्र निर्गमित किए जाते हैं। और यहाँ पे किस तरह की सिक्योरिटीज मैं बेचती हूँ या किस तरह की प्रतिभूतियों को बेचती हूँ, तो समता अंश यानी इक्विटी शेयर्स को बेच सकती हूँ मैं, पूर्वाधिकार अंश प्रेफरेंस शेयर्स को बेच सकती हूँ, या फिर बॉन्ड्स वगैरह हैं मेरे, डिबेंचर्स जो हैं उनको बेच सकती हूँ। ठीक है, ऋण पत्र डिबेंचर्स वगैरह में आते हैं, उनको बेच सकती हूँ। तो ये सारी प्रतिभूतियां मैं बेच सकती हूँ, लेकिन इनको पहली बार अगर मैं बेचने जा रही हूँ तो कहाँ बेचूंगी मैं? प्राइमरी मार्केट में। दूसरा आते हैं द्वितीय बाजार यानी सेकेंडरी मार्केट। अब ये क्या होता है, पहले से निर्गमित प्रतिभूतियां, प्रतिभूतियों का क्रय विक्रय इस बाजार में किया जाता है। द्वितीय बाजार या गौण बाजार में कहा जाता है। जैसे अगर मैं सिक्योरिटीज को पहले भी कभी बेच चुकी हूं और अब मैं दोबारा सिक्योरिटीज को यानी प्रतिभूतियों को बेचना बेचना चाहती हूं और पैसा अपने बिजनेस में चाहती हूं कि पैसा आए और मैं सिक्योरिटीज बेचूं, ये मैं अब दो तीन बार काम करने जा रही हूँ, पहली बार नहीं करने जा रही, तो मैं कौन सी मार्केट में अपने शेयर्स को बेचूंगी या समता अंश को बेचूंगी, तो सेकेंडरी मार्केट यानी द्वितीय बाजार में बेचूंगी। यह बाजार प्रतिभूतियों के क्रय विक्रय के लिए एक नियमित मंच प्रदान करता है। मतलब कि मुझे दूसरी बार सिक्योरिटीज बेचनी है, तीसरी बार बेचनी है, या बस पहली बार नहीं बेचनी है, बाकी अगर मैं कितनी बार भी सिक्योरिटीज बेचूं तो कहाँ बेचूंगी, कौन मुझे मंच प्रदान करेगा, तो ये द्वितीय बाजार मुझे मंच प्रदान करेगा। यह बाजार स्कंद विपणी यानी कि स्टॉक एक्सचेंज के रूप में प्रतिभूतियों के सूचीयन यानी लिस्टिंग के बाद क्रियाशील होते हैं। अब यहाँ पे मैं अपनी सिक्योरिटीज यानी प्रतिभूतियों को कहाँ बेचूंगी, तो स्टॉक एक्सचेंज एक होता है आपका, स्कंद विपणी होता है, वहां पे जाकर मैं अपने इन शेयर्स को या अपनी इन सिक्योरिटीज प्रतिभूतियों को बेचूंगी। लेकिन उससे पहले मेरी जो प्रतिभूतियां हैं उनको लिस्ट करवाया जाएगा, यानी उनकी एक लिस्ट निकलेगी, देखा जाएगा पहले कितने में बिकी थी मेरे यही सारे प्रतिभूतियां और आज इनका क्या दाम है, वो सब कुछ लिस्ट किया जाएगा और उस लिस्ट में से जो मेरे निवेशक हैं वो चुनेंगे मेरी अलग-अलग प्रतिभूतियों को और तब वो उसे खरीदेंगे। तो ये पूरा जो प्रोसीजर होता है ये कहाँ होता है, द्वितीय बाजार में। ठीक, तो ये हो गए आपके चार तरीके के, या मैं कहूँ कि बेसिक दो तरीके के आपके पूंजी बाजार के वर्गीकरण।
एक बार फिर से देख लेते हैं, मुद्रा बाजार में हम किसमें डील करते हैं या मुद्रा बाजार क्या होता है आपका, कि जहाँ पे मैं शॉर्ट टर्म यानी अल्पकालीन समय के लिए, मुझे एक साल से कम समय के लिए मुझे अपनी प्रतिभूतियों को बेचना है या मुझे कहीं पैसा निवेश करना है अल्पकालीन समय के लिए, तो एक साल से कम समय के लिए, तो वो बाजार कौन सा है? मुद्रा बाजार। पूंजी बाजार कौन सा है? जब मुझे एक साल से ज्यादा के लिए कहीं पर अपनी प्रतिभूतियों को बेचना है या मुझे कहीं एक साल से ज्यादा समय के लिए अपने पैसे को निवेश करना है, तो मैं कहाँ निवेश करूँगी? पूंजी बाजार में। दूसरा आते हैं प्राथमिक बाजार। अगर मैं पहली बार अपनी प्रतिभूतियों को बेच रही हूँ, एक बिजनेसमैन हूं मैं, फर्स्ट टाइम अपनी सिक्योरिटीज को बेच रही हूँ, तो कहाँ बेचूँगी? प्राथमिक बाजार में। और दूसरा आ जाए सेकेंडरी मार्केट, यानी कि मैं पहले से निर्गमित, यानी कि पहले भी मैं अपनी सिक्योरिटीज को यानी प्रतिभूतियों को बेच चुकी हूँ, अब दोबारा उसे बेचने के लिए आई हूँ, तो मैं कहाँ जाऊँगी? मैं द्वितीय बाजार में जाऊँगी। तो ये हो गए आपके चार डेफिनेशंस के मीनिंग। अगर आपको इससे समझने में कहीं कोई दिक्कत है या आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। बाकी आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिए ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन जब मैं आगे के चैप्टर के वीडियो डालूं तो वो आपके मोबाइल तक पहुँच जाए। बाकी वीडियो समझ में आया हो, अच्छा लगा हो तो लाइक पर, लाइक बटन पे जरूर क्लिक करिएगा। Thank you and have a nice day.